smackdown में सेमस और ऑस्टन थ्योरी के बीच यूनाइटेड स्टेट चैंपियनशिप मैच। आप देख रहे हैं रेसलिंग हिंदी मेनिया। मैच की शुरुआत में ही ऑस्टन थ्योरी ने चालाकी दिखानी शुरू कर दी। उसने सेमस के हाथों को ही रस्सियों में फंसा दिया और वो सेमस की छाती पर ही मुक्के मारने की कोशिश करता है, पर तभी सेमस उसे उठा लेते हैं। पर इसका फ़ायदा भी ऑस्टन थ्योरी का ही हुआ, क्योंकि वो नीचे उतरे और उसने सेमस के सर को बैरिकेड में मार दिया। पर सेमस ने हार नहीं मानी और उसने ऑस्टन थ्योरी को एक ज़बरदस्त बैक ब्रेकर लगा दिया। पर सब चौंक गए क्योंकि ऑस्टन थ्योरी उसके बाद भी नहीं आ रहे। इसके बाद आया मैच का सबसे तगड़ा मूवमेंट, जब सेमस ने ऑस्टन थ्योरी को कंधे पर उठाया और टॉप रोप के ऊपर चले गए। पर एक बार फिर से ऑस्टन थ्योरी कंधे से नीचे उतर गए और उल्टा उसने सेमस को अपने कंधे पर उठा लिया और ज़बरदस्त तरीके से नीचे फेंक दिया। पर इसके बाद भी सेमस नहीं आ रहे। पर तब ऑस्टन थ्योरी चीटिंग करने की कोशिश कर रहे थे तो सेमस के साथ आई टैग टीम ने उनको रोक दिया। फिर सेमस ने ऑस्टन थ्योरी के छाती पर एक साथ पच्चीस मुक्के मारे। उस समय फैंस बहुत खुश थे और लग रहा था कि सेमस यूनाइटेड स्टेट चैंपियन बनने वाले हैं। और जैसे ही सेमस ड्रॉप किक लगाने के लिए तैयार हुए, तभी बाहर से एक नई टैग टीम ने हमला कर दिया। फिर सेमस उनको मारने लगे, जिसका फ़ायदा ऑस्टन थ्योरी ने उठाया और उन्होंने पीछे से कवर करके सेमस को हरा दिया। और अभी भी यूनाइटेड स्टेट चैंपियन है ऑस्टन थ्योरी। आप देख रहे हैं रेसलिंग हिंदी मेनिया। WWE की हर खबर के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूले।